हेलो दोस्तों, मैं मेजर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार टारगेट With Rama में। UPPCS RO ARO को टारगेट करने वाले करंट अफेयर के इस इनिशिएटिव को आगे बढ़ाते हुए अपनी नेक्स्ट क्लास की शुरुआत करते हैं एक नई एनर्जी, एक नए जोश के साथ। तो सबसे पहला टॉपिक्स आपकी स्क्रीन पर आपके सामने है। राजस्थान में ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन हुआ है, तो इसके बारे में बेसिक जान लेते हैं। इसका उद्घाटन 13 जनवरी 2023 को केंद्रीय श्रम और रोजगार, वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव जी ने किया है इसका उद्घाटन। और कहाँ किया है? अलवर जिले में। अलवर जिले में ईपीएफओ ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन हुआ है। ये अलवर जिला जो कहाँ पड़ता है? राजस्थान में है। राजस्थान में अलवर जिला ये हरियाणा से बॉर्डर शेयर करता है। ठीक है, अलवर के बारे में एक दो बातें और जान लेते हैं। अलवर में ही तिजारा जैन मंदिर है जो कि फेमस है। तिजारा जैन मंदिर ये फेमस है। अलवर में ही राजस्थान की जो स्वास्थ्य बेटी योजना है वो शुरुआत की गई थी। स्वास्थ्य बेटी योजना की शुरुआत अलवर में ही की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और ये हरियाणा से बॉर्डर शेयर करता है और यहाँ पर ही ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन हुआ है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं ईपीएफओ क्या है। ईपीएफओ एक नवाचार संचालित और सामाजिक सुरक्षा संगठन है। ठीक है, इसका उद्देश्य सार्वभौमिक कवरेज, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य सार्वभौमिक कवरेज का विस्तार करना है और अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी के माध्यम से अपने हितधारकों को निर्बाध और बिना रुके सेवा वितरण सुनिश्चित करना है। ठीक है, अब इसमें क्वेश्चन क्या बन सकता है, जो हमारा प्रैक्टिस का है वो क्या क्वेश्चन बन सकता है कि तेरह जनवरी 2023 को केंद्रीय श्रम और रोजगार, वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने राजस्थान के किस जिले में ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? धौलपुर में, भरतपुर में, जोधपुर में, अलवर में। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अलवर में। अलवर में ईपीएफओ के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन हुआ है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी 5G उपयोग मामलों की जमीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला। ये नेक्स्ट टॉपिक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं क्या है। ये स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी 5G उपयोग उपयोग मामलों की जमीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला कौन सा है? जनवरी 2023 में बना था और ये है मध्य प्रदेश का विदिशी विदिशा जिला, एक आकांक्षी जिला है। ठीक है, और यह पहल जो है, जो दूरसंचार और विदिशा जिला प्रशासन और सी डॉट इनकी संयुक्त पहल है। ठीक है, और यह जो पहल है यह स्वास्थ्य, कृषि, डेयरी और शिक्षा कौशल विकास पर केंद्रित है, ये बात ध्यान रखना है। तो कौन सा जिला था? विदिशा जिला था। ओके, अब विदिशा जिला के बारे में देख लेते हैं। विदिशा जिला जो है ये कहाँ पड़ता है? ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। मध्य प्रदेश में देखो, उत्तर प्रदेश के नीचे मध्य प्रदेश है। अब मध्य प्रदेश के मैप में चलकर देखते हैं कि विदिशा कहाँ पड़ता है। देखो, मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, ठीक है, और विदिशा है भोपाल के नॉर्थ में विदिशा है, विदिशा जिला, यहीं पर ही ये इसका, यहीं पर ही स्टार्टअप के लिए ज़मीनी स्तर पर लागू करने वाला पहला जिला बन गया है। अब मध्य प्रदेश के में कुछ ज़िलों को देख लेते हैं जो कि न्यूज़ में बने रहते हैं, थोड़ा सा इसका मैप का आइडिया हो जाएगा कौन कौन से हैं। भोपाल हो गया ये, उसके बाद विदिशा हो गया था, ठीक है, ग्वालियर ये रहा जो उत्तर प्रदेश के साथ बॉर्डर शेयर, उत्तर प्रदेश के साथ बॉर्डर शेयर नहीं कर रहा, ये है जिसे कहते हैं ना लैंडलॉक, लैंडलॉक कहते हैं, ये ग्वालियर लैंडलॉक है। उज्जैन ये रहा इस साइड, और इंदौर यहाँ पर है। इंदौर का भी काफ़ी चर्चा में आता है। बुरहानपुर भी चर्चा में आया था किसी कारण से, आपको बताना है किस कारण से चर्चा में आया था, ठीक है। और श्योपुर, शिव, शिवपुर भी चर्चा में आया था, ठीक है। अब चलते हैं अपने टॉपिक पर। और ये जो ऐसा करने वाला विदिशा जो था, विदिशा ने 5G vertical engagement partnership programme के तहत स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी 5G उपयोग मामलों को ज़मीनी स्तर पर लागू किया था, ठीक है। अब चल, अब देखते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन क्या है। प्रैक्टिस क्वेश्चन पर देखने से पहले जनवरी 2023 में मध्य प्रदेश का कौन सा जिला स्टार्टअप द्वारा प्रस्तावित नवाचारी 5G में उपयोग मामलों की ज़मीनी स्तर पर तैनाती करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है? क्वेश्चन आएगा ऐसे। तो इंदौर है, भोपाल है, विदिशा है, ग्वालियर है। क्योंकि इंदौर में बहुत सारी चीज़ें घटित हुई हैं, ग्वालियर में भी, भोपाल में भी, विदिशा में भी, तो आप वहाँ पर कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपने विदिशा के बारे में मैप देख लिया है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रहेगा। तो इसका आंसर है विदिशा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Jai Hind the new light and sound show 2023। इसका आयोजन हुआ है। तो ये कब हुआ था? 10 जनवरी 2023 को हुआ था। और किसके द्वारा किया गया है? ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा किया गया है। और इसमें, इस शो में हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं में प्रदर्शित किया जाएगा इस शो को, ठीक है। और कहाँ किया गया था? लाल किला नई दिल्ली में। और इसका उद्घाटन किया है केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने। तो आपको इसमें क्या क्या ध्यान रखना है, कहाँ किया गया है, ये थ्री फाइव स्टार वाला क्वेश्चन है। और ये किस भाषा में किया गया है ये ध्यान रखना है, और किसके द्वारा किया करवाया गया है ये याद रखना है। अब नई दिल्ली के बारे में तो आप जानते ही होंगे कहाँ पर है ये मैप में, india के मैप में। तो india के मैप में ये रहा उत्तर प्रदेश के ऊपर, अब नॉर्थ में ये नई दिल्ली है, ठीक है। अब चलते हैं, अब क्वेश्चन क्या बन सकता है, क्वेश्चन देखते हैं। 10 जनवरी 2023 को Jai Hind the new light and sound show कहाँ शुरू हुआ था? मुंबई में, लखनऊ में, नई दिल्ली में, कोलकाता में। तो इसका सही जवाब क्या होगा? नई दिल्ली, ठीक है। चलते हैं फ्रेंड्स अब इसी में कुछ जो पॉइंट है उन्हें और देख लेते हैं। सत्रह, सत्रहवीं शताब्दी से लेकर आज तक के भारत के इतिहास और वीरता की नाटकीय प्रस्तुति इस शो में की गई। और आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने पहले ही चार संग्रहालय खोले हैं। कौन कौन से हैं वो संग्रहालय देख लेते हैं। याद जलिया संग्रहालय हो गया, अठारह सत्तावन पर संग्रहालय हो गया जो कि भारत का पहला स्वतंत्र संग्राम था। थर्ड है आज़ादी के दीवाने हैं और लाल किले में नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय होगा। ये चार संग्रहालय पहले ही खुल चुके हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है तिरासीवा अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन। अब कौन सा है? तिरासीवा है। क्या है? अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन है। अब इसके बारे में बेसिक जान लेते हैं क्या है। ये कब हुआ था? 11 से 12 जनवरी 2023 को आयोजित किया गया है। इसका उद्घाटन उपराष्ट्रपति जन जगदीप धनखड़ जी ने किया है, जो कि राजस्थान के ही हैं। और ये जो है ये चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं, ये ध्यान रखना आपको। और कहाँ किया गया है? तो ये राजस्थान के जयपुर में किया गया है। ठीक है, अब राजस्थान के जयपुर में किया गया है, ये ध्यान रखना आपको। तिरासीवा अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी कहाँ किया गया है? जयपुर में। और जयपुर की लोकेशन देख लेते हैं मैप में। तो जयपुर कहाँ है? india के मैप में चलते हैं। india के मैप में राजस्थान है। राजस्थान की जो कैपिटल है वो जयपुर है, ये रहा जयपुर। जयपुर में ही अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी का सम्मेलन किया गया है। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं प्रैक्टिस वाला क्या है। 11 से 12 जनवरी 2023 के मध्य तिरासीवा अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? बेंगलोर में, कोलकाता में, जयपुर में, लखनऊ में। तो इसका सही जवाब क्या होगा? जयपुर में। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अंतर्राष्ट्रीय वन मेला 2022। ये दिसंबर में हुआ था आयोजित, 20 से 26 दिसंबर को आयोजित हुआ था। और कहाँ हुआ था? भोपाल, मध्य प्रदेश में। ठीक है, अब भोपाल मध्य प्रदेश के बारे में इसको मैप पर लोकेशन देख लेते हैं। सबसे पहले भारत के मैप में देखते हैं कि मध्य प्रदेश कहाँ है। मध्य प्रदेश ये रहा। इसकी जो कैपिटल है वो भोपाल है। ठीक है, भोपाल। अब भोपाल थी, ठीक है, इसके बाद मध्य प्रदेश में ही कुछ चीज़ें जो हमने पहले डिस्कस करी हैं वो देख लेते हैं। विदिशा, विदिशा वो फाइव जी का वो हुआ था, ठीक है, स्टार्टअप के लिए ज़मीनी स्तर पर लागू हुआ था फाइव जी के लिए, ये विदिशा था। भोपाल में ये हुआ है, इंदौर है, और इसमें ही ग्वालियर है, जबलपुर है। ठीक है, ये कुछ ऐसे ज़िले हैं जो चर्चा में रहते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है?
V L S I design पर, पर छत्तीसवां एवं एम्बेडेड सिस्टम पर बाईसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 ये न्यूज़ में आया था, तो इसके बारे में जान लेते हैं क्या है। ये 8 से 12 जनवरी 2023 को आयोजित हुआ था और कहाँ हुआ था? हैदराबाद में। ठीक है, हैदराबाद देखते हैं मैप में कहाँ है। हैदराबाद है, देखो चलते हैं साउथ india में। साउथ india में कहाँ पर? कर्नाटक में। और कर्नाटक की जो राजधानी है, सॉरी कर्नाटक नहीं, तेलंगाना में। तेलंगाना में चलते हैं। तेलंगाना में की राजधानी जो है वो हैदराबाद है। ठीक है, हैदराबाद में ही ये आयोजन हुआ है। अब ये है क्या चीज़? ये वी एल एस आई और एम्बेडेड सिस्टम में नवीनतम प्रगति पर ध्यान देने वाला एक वैश्विक सम्मेलन है। ठीक है, और इसकी थीम क्या थी? Theme semiconductor driven disruptive innovation in global digitization है। इसकी थीम याद रखनी है आपको, फाइव स्टार से कम की नहीं है ये। Semiconductor driven driving disruptive innovation in global digitalization. ठीक है, और कहाँ हुआ था? हैदराबाद में। ओके, अब देखते हैं क्वेश्चन क्या बन सकता है। 8 से 12 जनवरी 2023 के मध्य V L S I design पर छत्तीसवां एवं एम्बेडेड सिस्टम पर बाईसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 कहाँ संपन्न हुआ है? नई दिल्ली में, पुणे में, हैदराबाद में, जयपुर में। आपको थोड़ा कंफ्यूज हो जाएगा क्योंकि आपने चीज़ें नई दिल्ली में पढ़ी हैं, पुणे में पढ़ी हैं, जयपुर में पढ़ी हैं, हैदराबाद में पढ़ी हैं। तो ये मैप में हमने देखा कि जो तेलंगाना की राजधानी है वहाँ हैदराबाद में आयोजित किया गया है, तो इसका सही जवाब है हैदराबाद। अब नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ था। अब इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। कब हुआ था? 3 से 7 जनवरी 2023 को किया गया था। कहाँ पर? तो राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज नागपुर विश्वविद्यालय नागपुर में पड़ता है, महाराष्ट्र में। यहाँ पर 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस संपन्न हुई थी और इसी में ही इसका प्रमुख आकर्षण जो था mega expo pride of India था। ठीक है, ये भी आ सकता है इसका आकर्षण क्या था, प्राइड ऑफ india था। और उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वर्चुअली किया था। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जहाँ पर, जहाँ जहाँ पर मोदी जी उद्घाटन कर रहे हैं ना, मोदी जी हो गए, द्रौपदी मुर्मू जी होगी, तो वो एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, और इसका थीम क्या था? थीम अर्थात विषय, विषय क्या था इसका? तो महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी था। इसकी थीम भी याद रखनी है। थीम क्या थी? महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी इसकी थीम थी। ठीक है, और कहाँ हुई थी? नागपुर में। अब जो क्वेश्चन क्या बन सकता है, क्वेश्चन देख लेते हैं, जो प्रैक्टिस क्वेश्चन हमारा। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, इसका आयोजन 3 से 7 जनवरी 2023 के मध्य नागपुर महाराष्ट्र में किया गया था, ये बात सही है।
इसका मुख्य विषय क्या था? महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी था। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो हमने देखे दोनों कथन सही हैं, क्योंकि विषय भी सही है और आयोजन भी इसका सही है। तो केवल एक, केवल बी, सॉरी बी है केवल दो, केवल सी है केवल एक और दो, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर केवल एक और दो होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा खाद्य और पोषण सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। इसका आयोजन हुआ है 2023 में ही। तो ये कब हुआ था? जनवरी 6 से 9 जनवरी 2023 को हुआ था। अब कहाँ हुआ था? मोहाली पंजाब में हुआ था। ठीक है, मोहाली पंजाब में ही खाद्य और पोषण सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ है। और इस ये किसके द्वारा किया गया है? ये एन ए बी आई है एक संस्था, राष्ट्रीय कृषि खाद्य जैव प्रौद्योगिकी संस्थान और centre for innovative innovative and applied bioprocessing C I A B और राष्ट्रीय पादप जैव प्रौद्योगिकी संस्थान और मोहाली स्थित एन बी आई के अंतर्राष्ट्रीय जेनेटिक इंजीनियरिंग और जैव प्रौद्योगिकी केंद्र द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारी संस्थाएं हैं। तो ये कहाँ हुआ है ये आपको ध्यान रखना है। तो मोहाली पंजाब में हुआ है। ओके, और ये किस, इसमें क्या था, ये किससे संबंधित था? तो इस पर जो जीनोम एडिटिंग देश में बदलती जलवायु के अंतर्गत देश की खाद्य और पोषण सुरक्षा को बढ़ावा दे सकती है, इस पर आयोजित किया गया था। ओके, अब देख लेते हैं मोहाली जो है कहाँ है। मोहाली है पंजाब में। अब पंजाब की लोकेशन देखते हैं इंडिया के मैप में। सबसे पहले पंजाब देखते हैं। हमने पंजाब के बारे में नहीं पता है तो पंजाब है, देखो हरियाणा के नॉर्थ में पंजाब है। ठीक है, ये रहा पंजाब। और पंजाब की जो राजधानी क्या है, ये चंडीगढ़ है और बॉर्डर शेयर करता है पाकिस्तान से बॉर्डर शेयर करता है। ठीक है, ऊपर ये जम्मू कश्मीर से और हिमाचल प्रदेश से और हरियाणा और राजस्थान से इनसे बॉर्डर शेयर करता है। अब पंजाब का मैप पर चलते हैं। पंजाब में मोहाली, मोहाली कहाँ पर है? तो मोहाली जो है ये पंजाब में, आप चंडीगढ़ की राजधानी देखोगे इसके वेस्ट में ये मोहाली है, मोहाली, और इसके नीचे ही अजीत सिंह नगर है। अब उसके बाद थोड़ा सा इसमें पंजाब के मैप में देख लेते हैं, जो प्लेसेस चर्चा में रहते हैं उनको देख लेते हैं कौन-कौन से रहते हैं। पटियाला, पटियाला चर्चा में रहता है। एक संगरूर है, संगरूर ये पंजाब में इसलिए क्यों चर्चा में आया था? क्योंकि यहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा सीबीजी प्लांट अर्थात कंप्रेस बायोगैस प्लांट स्थापित हुआ था अभी हाल ही में, तो इसलिए ये संगरूर चर्चा में आया था, ये आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद इसी में ही ये बरनाला भी चर्चा में आता है, लुधियाना भी देख लो, जलंधर ये रहा, फिरोजपुर ये रहा, ओके, अमृतसर ये रहा, अमृतसर पाकिस्तान से बॉर्डर शेयर करता है, शहीद भगत सिंह नगर ये रहा, पठानकोट ये रहा, जम्मू कश्मीर से बॉर्डर शेयर करता है। ओके, बस इतना ही आपको इसमें देखना था। और इसके बाद चलते हैं अब क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है इसमें? मैप देख लिया, मैप के बाद क्वेश्चन पर चलते हैं। मैप क्वेश्चन में जनवरी 2023 में खाद्य और पोषण सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 का कहाँ आयोजित हुआ है? नई दिल्ली में, मोहाली में, जयपुर में, हैदराबाद में। तो इसका सही जवाब क्या होगा, जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर होगा मोहाली। मोहाली में ही खाद्य और पोषण सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ है। और साथ ही इसमें कुछ पॉइंट है, उन्हें देख लेते हैं। इसके दौरान ही पांचवीं इंटरनेशनल प्लांट फिजियोलॉजी कांग्रेस 2023 का आयोजन हुआ है। इसके साथ ही हुआ था। ये कहाँ हुआ था? मोहाली में हुआ था। और इस अवसर पर ही मोहाली में राष्ट्रीय जीनोम संपादन एवं प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन हुआ है। ये भी आ सकता है कि हाल ही में राष्ट्रीय जीनोम संपादन और प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ये मोहाली में हुआ है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन। तो राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन से पहले हम जान लेते हैं थोड़े से ये ग्रीन हाइड्रोजन होती क्या है। तो ग्रीन हाइड्रोजन जो है एक हाइड्रोजन का एक प्रकार होती है। ग्रीन हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन का प्रकार है। ग्रीन के साथ साथ कई और हाइड्रोजन है, उन्हें और देख लेते हैं। तो कौन कौन सी है? ग्रीन हाइड्रोजन होगी, येलो हाइड्रोजन होगी, पिंक, पर्पल, रेड हाइड्रोजन होगी, वाइट होगी, ब्राउन हाइड्रोजन होगी, ब्लैक या ग्रे हाइड्रोजन होगी, ब्लू हाइड्रोजन होगी या टर्काइज या फिरोजा हाइड्रोजन होगी। ये इसके प्रकार हैं। ठीक है, अब इसमें ग्रीन हाइड्रोजन को देख लेते हैं क्या है, होती क्या है ग्रीन हाइड्रोजन। तो जल के विद्युत अपघटन से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है और जल विद्युत, पवन, सौर ऊर्जा, नवीकरणीय संसाधन से प्राप्त विद्युत का उपयोग किया जाता है, जिसमें शून्य कार्बन उत्सर्जन होता है। इसमें क्या होता है? इसमें जल का अपघटन होता है, जल के अपघटन से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है और जो विद्युत की आवश्यकता होती है वो नवीकरणीय सोर्स जैसे कि पवन, सौर ऊर्जा, इनका उपयोग किया जाता है। इसमें कोई भी कार्बन उत्सर्जन नहीं होता, जीरो कार्बन उत्सर्जन होता है, उसे ही कहते हैं ग्रीन हाइड्रोजन। ठीक है, येलो हाइड्रोजन कौन सी होती है? जो विद्युत अपघटन से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है और इसमें ग्रिड विद्युत का उपयोग किया जाता है, उसे कहते हैं येलो हाइड्रोजन। ठीक है, और पिंक या पर्पल या रेड हाइड्रोजन कौन सी होती है? जिसमें विद्युत अपघटन से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है, इसमें परमाणु विद्युत का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन में क्या हो रहा था? नवीकरणीय संसाधन का उपयोग होता है बिजली के लिए। येलो में क्या होता है? विद्युत, ग्रिड विद्युत का उपयोग होता है। पिंक, पर्पल, रेड में क्या होता है? परमाणु विद्युत का उपयोग होता है। ठीक है, अब व्हाइट में क्या होगा? व्हाइट में औद्योगिक उत्पाद सह उत्पाद के रूप में हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है, जो कि इंडस्ट्री से बाय प्रोडक्ट के रूप में हाइड्रोजन निकलती है, उसका ही यहाँ पर हाइड्रोजन बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है, उसे ही वाइट हाइड्रोजन कहते हैं। और उसके बाद ही टर्काइज फिरोजा हाइड्रोजन क्या होती है? ये मीथेन के तापीय विखंडन अर्थात मीथेन पायरोलाइसिस, पायरोलिसिस के से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है और इसमें सी ओ टू की जगह ठोस कार्बन उत्पन्न होता है।
ब्लू कार्बन देख लेते हैं, ब्लू सॉरी ब्लू हाइड्रोजन देख लेते हैं। ब्लू हाइड्रोजन CO2 के साथ ग्रे या ब्राउन हाइड्रोजन जो सिक्वेस्टर्ड या रिपरस्टर्ड होती है उसे ही ब्लू हाइड्रोजन कहते हैं। ब्लैक या ग्रे हाइड्रोजन क्या होती है? स्ट्रीम मीथेन रिफॉर्मिंग का उपयोग करके प्राप्त कर की गई प्राकृतिक गैस से हाइड्रोजन का निष्कर्षण करना उसे ब्लैक या ग्रे हाइड्रोजन कहते हैं। ब्राउन कौन सी होती है? ब्राउन जीवाश्म ईंधनों से हाइड्रोजन का प्राप्त होती है और यह सामान्यतः ठंडी होती है और इसमें गैसीकरण या गैसीफिकेशन का प्रयोग होता है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या होती है, टर्काइज हाइड्रोजन क्या होती है। इनमें से ही दे दिया जाएगा कि विद्युत अपघटन से हाइड्रोजन का उत्पादन होता है और ग्रिड विद्युत का उपयोग किया जाता है, तो वो हाइड्रोजन कौन सी है, ऑप्शन दे देगा ब्लू है, ग्रीन है, येलो है, इस टाइप से दे देगा। तो इनको आपको याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं मेन टॉपिक पर। मेन टॉपिक क्या था? राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन। ये राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो था ये 4 जनवरी 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा इसको मंजूरी प्रदान की गई है। और इसके अंतर्गत जो कुछ चीज़ें हैं उन्हें देख लेते हैं जो हमारे एग्जाम में आ सकती हैं। इसमें नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय इसके कार्यान्वयन करेगा इस ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का, ठीक है। और इस मिशन का जो उद्देश्य है लगभग 2023-30 तक क्या करना है, देश में लगभग 125 गीगावाट जी डब्ल्यू की संबंध अक्षय ऊर्जा क्षमता वृद्धि के साथ प्रतिवर्ष कम से कम 5 मिलियन मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास करना है। ये ध्यान रखना, 125 गीगावाट हो गया अक्षय ऊर्जा और 5 मिलियन मीट्रिक टन हाइड्रोजन का उत्पादन करना है 2030 तक, ये एग्जाम में आ सकता है। और वार्षिक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में लगभग 50 मिलियन मीट्रिक टन की कमी करनी है। ये तीन पॉइंट याद रखने हैं इस मिशन में कि 125 गीगावाट एनर्जी क्षमता की वृद्धि करनी है अक्षय ऊर्जा की, और 5 मिलियन जो मीट्रिक टन हाइड्रोजन है, ग्रीन हाइड्रोजन है, उसका उत्पादन करना है। और जो वार्षिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन होता है उसमें 50 मिलियन मीट्रिक टन की कमी करनी है। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या-क्या बन सकते हैं, क्योंकि इसकी राशि तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी इसमें एग्जाम में है और ना ही इतना ज़्यादा है कि करोड़ का निवेश हो गया, बस इतने ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, बाकी ज़्यादा इतने नहीं है। फिर भी देख लो एक बार, आ जाए तो छूटना नहीं चाहिए। 8 लाख करोड़ रुपए का इसमें निवेश किया जाएगा और इसकी राशि जो होगी उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए इस, इस राशि के लिए दिए गए हैं। बस इतना ही याद रखो, बाकी जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि 125 गीगावाट अक्षय ऊर्जा होनी चाहिए और 5 million metric ton hydrogen, green hydrogen का उत्पादन होना चाहिए और 50 जो ग्रीन 50 मिलियन मीट्रिक टन जो है वार्षिक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी आनी चाहिए। ये तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है और कौन सा मंत्रालय ये कर रहा है और हाइड्रोजन के प्रकार, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? जी ट्वेंटी अवसंरचना कार्य समूह की पहली बैठक हुई है, ये 2023 में हुई थी और इसकी जो बैठक हुई थी 16 से 17 जनवरी को हुई थी 2023 में। और कहाँ पर हुई है? कहाँ पर हुई है तो पुणे महाराष्ट्र में हुई है, ठीक है। अब महाराष्ट्र देखते हैं कि india के मैप में महाराष्ट्र कहाँ पर है। सबसे पहले लोकेशन देखते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट प्लेस है पुणे। तो महाराष्ट्र ये रहा, महाराष्ट्र पश्चिमी साइड में है india के मैप पर। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई और पुणे देखते हैं हम महाराष्ट्र के मैप में। महाराष्ट्र के मैप पर चलते हैं, पुणे कहाँ है देखो आप देख सकते हो स्क्रीन पर, जो पुणे है ये रहा, ठाणे के पास ही पुणे है, पुणे ठाणे है ये, उसके नीचे पुणे, ये पुणे है, ये रायगढ़ है, ठीक है। कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती हैं जैसे कि पुणे होगा, पुणे तो ये हो गया, यहाँ पर इसकी बैठक हुई है। रायगढ़ हो गया, अलीबाग हो गया, अलीबाग की जो प्याज है वो फेमस है, जिसे जीआई टैग भी मिला हुआ है अलीबाग की प्याज को, ठीक है। मुंबई हो गया, जो सबसे बड़ा जो पोर्ट है मुंबई है। इसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो देख लेते हैं जो चर्चा में आती हैं, जैसे कि कोल्हापुर हो गया, इनकी थोड़ा थोड़ा लोकेशन देखते रहेंगे तो हमें याद रहेगा। हिंगोली हो गया, चंद्रपुर हो गया, अमरावती हो गया, ये कुछ ज़िले हैं जो हमें याद रहने चाहिए। नागपुर हो गया, नागपुर अभी चर्चा में 108वीं जो राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ था, राष्ट्रीय विज्ञान जो उसका आयोजन हुआ था, ये नागपुर में हुआ था, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब चलते हैं, अब इसमें ही अगर कोई, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन हुआ है, तो कहाँ पर हुआ है? तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 इम्पोर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि जो यूपी आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम हुआ है, अभी मेंस का ही हुआ है 2021 का, तो इसमें पूछा गया था क्या जनवरी 2022 में आयोजित भारत के राष्ट्रीय युवा महोत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला था यह राष्ट्रीय युवा महोत्सव का बीसवां संस्करण था या इसकी आयोजन पुडुचेरी में किया गया था। तो इसका क्या आंसर होगा? तो पहला था केवल एक, केवल दो, केवल एक और दो, दोनों, न तो एक नहीं दो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या था? केवल बी, क्योंकि ये संस्करण जो था बीसवां नहीं था, जो 2022 में हुआ था, आप देखोगे बीसवां नहीं था, तो कौन सा था अभी बताते हैं।
जो ये हो रहा है छब्बीसवां हो रहा है, तो तेईस में छब्बीसवां हो रहा है तो बाईस में कौन सा होगा? बाईस में होगा पच्चीसवां था, तो इसलिए गलत है, इसलिए सही नहीं है, ट्वेंटी फाइव में था। तो ये अभी आर ओ आर ओ के एग्जाम में पूछा गया था, तो इसी प्रकार का क्वेश्चन आगे भी बन सकता है, जो प्री आ रहा है उसमें पूछा जा सकता है। तो देख लेते हैं ये कब हुआ था, बारह से सोलह जनवरी 2023 को हुआ था और किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय तथा कर्नाटक सरकार के सहयोग से किया गया था। ये फाइव स्टार वाला क्वेश्चन है क्योंकि इसमें सरकार का नाम भी आए दिया हुआ है, कर्नाटक सरकार, इसमें दे देगा आपको यूपी सरकार के सहयोग से किया गया है, तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना आपको, कर्नाटक सरकार के द्वारा। और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है, तो इसलिए सौ परसेंट इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए, इसको छोड़ना नहीं है। और इसकी थीम भी याद रखनी है, विकसित युवा विकसित भारत, ये भी इम्पोर्टेंट है। और कहाँ हुआ है? हुबली धारवाड़ कर्नाटक में हुआ है, ठीक है। और ये हुबली धारवाड़ कर्नाटक में हुआ है और किसके उपलक्ष्य में हुआ था? स्वामी विवेकानंद जी की एक सौ साठ साठवीं जयंती के अवसर पर हुआ था। ये छह पॉइंट इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए। ये कब कब हुआ था? बारह से सोलह जनवरी को हुआ था। किसके सहयोग से हुआ था? युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय और कर्नाटक सरकार के सहयोग से हुआ था। इसकी थीम क्या थी? विकसित युवा विकसित भारत था। और कहाँ हुआ था? हुबली धारवाड़ कर्नाटक में हुआ है और एक स्वामी विवेकानंद जी की 160वीं जयंती के अवसर पर हुआ है, ठीक है। तो इस महोत्सव का उद्देश्य क्या था? राष्ट्र के प्रतिभावान प्रतिभावान युवाओं को सशक्त और राष्ट्र निर्माण की ओर प्रेरित करना था, ठीक है। अब चलते हैं इसकी लोकेशन पर बात करते हैं, मैप पर चलते हैं, जो कर्नाटक का मैप है इसमें देखते हैं कि ये हुबली धारवाड़ कहाँ है। तो हुबली धारवाड़ ये रहा, गोवा के पास ही है हुबली धारवाड़। यह धारवाड़ जिला है और धारवाड़ में ही हुबली है। और हुबली आपको एक पॉइंट और याद रखना है, जो कि विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है, जिसने Guinness book of world record में शामिल हुआ है, ये हुबली में ही है। हुबली हुबली धारवाड़ प्लेटफॉर्म है, जिसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई 1507 मीटर है, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है, हुबली धारवाड़ में ही जो विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म स्थापित है, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ा सा और चीज़ें देखते हैं। गत वर्ष सम्मेलन वर्चुअली पुडुचेरी में आयोजित हुआ था, ये बात सही है, लेकिन वो पच्चीसवां था, तो क्वेश्चन यहाँ से बना था, ठीक है। और इस महोत्सव के बारे में, जो महोत्सव है राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है, ये केंद्र सरकार के द्वारा उन्नीस सौ पचानवे से आयोजित किया जा रहा है हर वर्ष। और पहली बार कहाँ हुआ था? तो पहली बार ये उन्नीस सौ पचानवे ही भोपाल मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया था, ठीक है। अब देखते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन पर चलते हैं, क्या है।
छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसी प्रकार क्वेश्चन पूछे जाएँगे एग्जाम में, जो R O R O R R U P P C S आ रहा हो उसमें इसी प्रकार क्वेश्चन पूछे जाएँगे अधिकांशतः। इस वर्ष पहला, इस वर्ष यह महोत्सव 12 से 16 जनवरी 2023 के मध्य हुबली धारवाड़ में आयोजित किया गया था, ये बात सही है। इस महोत्सव की थीम है विकसित युवा विकसित भारत। तो इनमें से कौन सा सही है? तो इनमें से दोनों सही हैं, केवल एक और दोनों सही हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023। अब इसके बारे में सबसे पहले ये देखते हैं, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन ये कब आयोजित, कहाँ आयोजित हुआ था? तो कहाँ हुआ था? इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। आप सभी जानते हैं इंदौर, मध्य प्रदेश में इंदौर कहाँ है। सबसे पहले india के मैप पे देखते हैं मध्य प्रदेश कहाँ है, तो मध्य प्रदेश है ये रहा। मध्य प्रदेश की कैपिटल जो है वो भोपाल है। अब चलते हैं मध्य प्रदेश के मैप पर। मध्य प्रदेश के मैप पर हम देख चुके हैं इंदौर कहाँ था, इंदौर था ये रहा, इंदौर है यहाँ पर। इंदौर में ये हुआ है, उसके इंदौर के ऊपर है उज्जैन, ठीक है, और ये भोपाल है, भोपाल के बारे में पढ़ चुके हैं, ग्वालियर होगा, ठीक है, और विदिशा होगा, विदिशा के बारे में पढ़ चुके हैं, बुरहानपुर भी हो गया, ये भी चर्चा में रहा था, ठीक है। अब यहीं पर ही ये सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस आयोजित किया गया था, ठीक है। अब ये कब हुआ था? 9 जनवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया था। देखो, मोदी जी ने उद्घाटन किया था और वे अभी हाल ही में जो पैट के एग्जाम हुए हैं ना, उनमें ही पूछा गया था कि जो सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस था वो कौन सी तारीख को आयोजित किया गया था, किस मतलब कौन से तारीख को इसका उद्घाटन हुआ था इस सम्मेलन का। तो यही प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था और उसी की तारीख पूछ ली थी उसी एग्जाम में, ठीक है। 9 जनवरी 2023 को इसका उद्घाटन किया गया था प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 8 से 10 जनवरी के बीच में आयोजित हुआ था और इसकी थीम क्या थी, थीम भी याद रखनी है। थीम 5 स्टार वाला क्वेश्चन है, ये भी आपको एग्जाम में आएगा ही आएगा। इसकी प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति के विश्वसनीय भागीदार, ये इसकी मुख्य विषय था। मुख्य विषय क्या था? प्रवासी जो है अमृतकाल में भारत की प्रगति के विश्वसनीय भागीदार हैं। आप पढ़ ही चुके हैं कि कहाँ पर हुई थी, इंदौर मध्य प्रदेश में हुई थी। आपको ये भी याद रखना है कि इसके मुख्य अतिथि कौन थे, जो गुयाना के राष्ट्रपति हैं डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ये इसके मुख्य अतिथि थे, ठीक है। और विशिष्ट अतिथि कौन थे? सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी हैं। ये आपको ध्यान रखना है दोनों, जो मुख्य अतिथि कौन है और ये विशिष्ट अतिथि कौन है। और सूरीनाम के द्वारा ही हमारे रा, जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इनको येलो स्टार अवार्ड मिला है, ठीक है, सूरीनाम के द्वारा ही दिया गया है, आपको ये भी याद रखना है। और ये जो है, ये टॉपिक जो है, ये मध्य प्रदेश का प्री एग्जाम आ रहा है, उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, उसमें पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इंदौर मध्य प्रदेश से संबंधित है, वहाँ भी इम्पोर्टेंट है। और थोड़ा सा जो प्रवासी भारतीय दिवस है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो प्रसिद्ध न्यायविद डॉक्टर लक्ष्मी मल मित्तल संघवी की अध्यक्षता में 2000 में गठित समिति द्वारा 9 जनवरी महात्मा गांधी के वर्ष 2000 वर्ष 1915 में दक्षिण अफ्रीका प्रवास से भारत लौटने की तिथि को इस सम्मेलन के आय रूप में आयोजित करने का सुझाव दिया था। अर्थात जो प्रवासी दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है, इसका सुझाव किसने दिया था, ये क्वेश्चन में आ सकता है। ये दिवा, ये दिया था जो डॉक्टर लक्ष्मीमल मित्तल सिंघवी की अध्यक्षता में जो समिति थी 2000 में, सन 2000 में, उसने दिया था इस सम्मेलन को 9 जनवरी को आयोजित करने का, जो महात्मा गांधी आए थे उसके उपलक्ष्य में, ठीक है। और कब से आयोजन हो रहा था इसका, 2003 से हो रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं, अब इसमें में एक देखो, एक क्वेश्चन वो आया था जो पैट में पूछा गया है, और यहाँ पर देखो ये मध्य प्रदेश का एक एग्जाम हुआ था ई सिविल इंजीनियरिंग के नाम से, 8 अक्टूबर को हुआ है। इसमें पूछा गया था सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ आयोजित किया गया था। देखो इतना सस्ता क्वेश्चन आया था, इंदौर, भोपाल, मुंबई, लखनऊ। तो कहाँ हुआ था? इंदौर में, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था। अब इसमें क्वेश्चन क्या बन सकता है? क्वेश्चन बन सकता है कि सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये आपका एम पी पी सी एस में आ सकता है, आर ओ आर ओ में भी पूछा जा सकता है। तो इस सम्मेलन का आयोजन 8 से 10 जनवरी 2023 के मध्य इंदौर मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया है। और इस सम्मेलन के मुख्य विषय क्या था? प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के विश्वसनीय भागीदार थे। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? केवल एक, केवल दो, नो, केवल एक, केवल इसमें थोड़ा सा जो टॉप ये है, ये दे रखे थोड़े ऑप्शन डाउट्स दे रखे हैं। डाउट्स कैसे? पहला ऑप्शन है केवल, पहला ऑप्शन है एक और दो दोनों, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है केवल एक, तीसरा ऑप्शन है केवल दो, चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? पहला, एक और दो दोनों, क्योंकि ऐसे ऑप्शन कम ही मिलते हैं और ऐसे आ भी सकते हैं, ये भी ध्यान रखना आपको, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा सातवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन, ये 2022 का है, ये 2022 में आयोजित हुआ था। और कहाँ हुआ था? नई दिल्ली, नई दिल्ली में आयोजित हुआ था सातवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन।
पंद्रह से सत्रह दिसंबर 2022 को। इसका मुख्य विषय क्या था? एक बड़ी बेसिन में छोटी नदियों का जीर्णोद्धार और संरक्षण करना है। और इस शिखर सम्मेलन में जो था फाइव पी अर्थात people, policy, plan, programme, project के प्रति चित्रण और अभिसरण पहलू पर ध्यान केंद्रित किया गया। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फाइव पी का मतलब क्या था, जो कि सातवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन हुआ था, उसमें फाइव पी क्यों चर्चा में रहा था? क्योंकि इसी प्रकार का एक क्वेश्चन जो मोदी जी के विषय में पूछा गया था, वो ऑस्ट्रेलिया गए थे, वहाँ पर उन्होंने थ्री सी बताया था, थ्री सी क्वेश्चन पूछा लिया गया था जो, ठीक है। तो इस पर फाइव पी भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ से आ सकता है क्वेश्चन। अब इसके बाद हम देखते हैं इसका नई दिल्ली तो आपको पता ही है मैप में। अब इसमें क्वेश्चन क्या बन सकते हैं उसे और देख लेते हैं। सातवें भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला, यह शिखर सम्मेलन 15 से 17 दिसंबर 2022 के मध्य नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, ये बात सही है। इस सम्मेलन का मुख्य विषय एक बड़ी बेसिन में छोटी नदियों का जीर्णो जीर्णोद्धार और संरक्षण करना था, ये भी सही है। तो दोनों सही हैं, ठीक है। ऑप्शन सी केवल एक और दो दोनों सही हैं, ठीक है। ये आज चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। साथ ही ये इनिशिएटिव आपको कैसा लगा इस बारे में अपनी राय कमेंट सेक्शन में दें, इससे हमें बहुत मदद मिलेगी। और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम इस महीने 5000 बच्चों तक पहुंच सकें और ये संभव, ये आपके सपोर्ट से ही संभव हो सकेगा। चलिए मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए।